उधारण 16 100 और 200 के बीच की विशम संख्याओं का योगफल ज्याद किजिए हल 100 और 200 के बीच की विशम संख्या है 101 103 105 और इसी तरह से अंत में 199 संख्याओं के उपर्युक्त शंख्याओं की उपर्युक्त शंख्याओं की उपर्युक्त शंख्याओं की एक समांतर शेणी है क्यूंकि इसमें दो पदों का अंतर सर्वांतर दो है इसलिए यहाँ एक समांतर शेणी है माल लीजे इस समांतर शेणी के पदों की संख्या एन है बराबर 101, अन्तिम पद L जिसे हम कहते हैं अन्तिम पद L बराबर 199 और उसी तरह से सारव अंतर D जो है वो 103 में से 101 को घटाएंगे तो 2 है, माल लीजिए इस समानता श्रिणिम के पदों की संख्या N है, तब N वा पद बराबर 199 अब हम जानते हैं कि N वे पद का सूत्र A धन कोष्टक में N रिने 1 कोष्टक बन D बराबर 199 A हमारे पास प्रथम पद है 101 तो A बराबर 101 दिया हुआ है N हमें ज्याद करना है और D जो है सर्व अंतर 2 है बराबर 199 उसी तरह से अब हम 101 का पक्षानतर करेंगे और N रिन 1 के बाहर जो 2 है उसको कोष्टक को खोलेने पर हमें प्राप्त होंगा 2N रिन दो बराबर 190 में और 101 का पक्षानतर करेंगे तो रिन 101 इसी तरह से दो एन रिर दो बराबर एक सा निन्यानवे में से एक सो एक को हम घटाएंगे तो हमें प्राप्त होंगा अंठ्यानवे तो दो एन बराबर अंठ्यानवे और रिर दो का पक्षांतर करेंगे तो धन दो इस तरह से एन बराबर अंठनबे और दो का योग सौ और दो का पक्षांतर करेंगे बटा दो बराबर यहां एन का मान हमें पचास प्राप्त हुआ इसलिए इसलिए सौ और दो सौ के बीच की विशम संख्या का योगफल एस एन बराबर एन बटा दो और एधन एल हमारा सूत्र है तो एस पचास बराबर पचास एन का मान पचास आया था तो एन के स्थान में पचास बटा दो कोश्टक में 101 धन पर्थम पद 101 है और अंतिम पद हमारा एल जो है 199 है इस तरह से पचास बटा दो पचीस हुआ और इन दोनों को 101 और 199 का योग होगा 300 और पचीस को जब हम 300 से गुणा करेंगे तो 7500 हमें प्राप्त होता है इसलिए 100 और 200 के बीच की विशम संख्या विशम संख्या का योगफल का योगफल 7500 है या इस उधारण का हल है